हमारे साथ जुड़ गए है सौरब गुड बॉर्निंग वेलकम टू एटीनाव स्वदेश बाजार में जिस तरह से अंटिसिपेटेड था अज सुबह विदेशी बाजार बिक्वाली का दबाव जेल रहे थे अब फिलहाल यहां पर ट्रेट सेटप जो नजर आ रहे हैं बिक् अगर आप 99% of US के पुछे या इंडिया के पुछे वो मैप में उक्रेन कहां निखा भी हैंगे तो युक्रेन में ज्यादा समय नहीं गवाना इस मुद्धे पे इस ग्रेट पार कॉन्फिक युक्रेन एक पौन है एक पौदा है ऐस USA और रशिया फाइट आउट इंडिया क एकौनमी रिकावर कर रही है हिंडुस्तान में जो रिकावरी है उस पर फोकस कर रही है शानती से अच्छे कंपनी पर निवेश कीजिए जाधा निउस फ्लो में आके ग्लोबल मैक्रो में उलचके जाधा दिमाग खपाने की दरूफ नहीं है और वेरी वेल सेट प्रियंका यह आप्सलूटली आप्सलूटली इंफाक ऐसे सिटुवेशन पर प्रानिक बहुत जाधा होता है तो व्यूवर्स को इन्वेस्टर्स को यही वर्द्स ओ विज्डम चाहिए होता है उन मार्केट पार्टिसपेंट से जो कहीं डीकेज से बा इस वक्ता आप बैंक निफ्टी पर सबसे जाधा कार्नेश देख रहे हैं NBFC होल्डिंग है मार्केट में उनकी लोन बोक रोध भी 25 परसेंट के रीवन चल रही है पुशिंग टूर्ड अच्छिए अब 30 परसेंट की तरफ लोन बोक रोध जा रही है बजाज फाइनाइंस आवास चोला मंडलम जैसे मैं NBFC की बात करूँ पुशिंग फाइनाइंस कंपनी की बात करूँ तो रिकावरी जबर्दस है नोट जिस लोन ब्रोध आ रही है NPA का जो पुरा मुद्धा था लोन स्ट्रेस का जो मुद्धा था वो चला गया है और मैंने कल रात को हमारे अनलिस्टें बात कर रहे थे कोविट के शुरवाद से लेकि आज तक अच्छे क्वालिटी फाइनाइंस तक जिकर कर रहा हूँ उनका मुनाफ़ा 45 परसेंटे बढ़ा है स्टॉक प्राइस बढ़ा है करीवन 0 परसेंट तो अगर इतने अच्छे जिंदगी में मौके कोई जवा देगा तो इस क्योटो इंडियन मार्केट में ज़्यादा मजा नहीं आएगा तो एकॉनमी पे अच्छे कंपनी पे अच्छे फाइनाइस का लोगों को ग्रोग कर रहा है स्ट्रेस कम है भाव चड़ा नहीं है आराम से निवेश कीजिए और फायदा उठाइगे रिकावरी का बहुती शांदार सौरब और विकास दोनों ही एकदम बंजह हुए प्लेयर्स हैं बहुत अच्छे अपने PMS चला रहे हैं बहुती काम वे में आज हमारे विवर्स को एकस्प्लेन कर रहे हैं एक सवाल मैं आप से लूँगा सौरब मुझे पताए आपफिस के लिए निकले हैं तो टाइम कम है आपके पास वो ये है कि अगर कॉन्फिक्ट होगा ग्लोबल ग्रोथ इंपक्टेड होगी तो क्या ग्लोबल सेंट्रल बैंक्स भी उतना जिसलाब से टाइटन करने वाले से शायद वो एक स्टेप बैक ले लें ऐसा भी हो सकता है क्या तो ये बात अपने अच्छी शेड़ी है पेडरल रिजर्व के पास कुछ खास फेडरूम नहीं है तो उसके उपर अगर इतना बड़ा जियो पोलिटिकल एक पेस ओफ हो जाएगा तो पेडरल रिजर्व के लिए और भी मुश्किल हो जाएगा रेट हाइक करना वैसे भी जैसे हमने अपने लास्ट वीक अपने रिसर्च नोट पे समझाया क्लाइंट्स को जब रेट हाइक होते हैं यूएस मार्केट उपर जाती है 70 साल का जेटा है जब रेट हाइक होते हैं इंडियन मार्केट उपर जाती है 40 साल का data है तो rate hikes वैसे भी चिंता जनक situation नहीं है और उसकी संभावना अगर चिंता की जो भी संभावना थी तो दिरे दिरे चली जा रही है जैसे ये geopolitical situation डेवलाफ होड़ा है